सभी मित्रों को नमस्कार है। क्लासेस साथ में रिकॉर्ड भी होंगी, जिनको आपके बाद क्लास के बाद भेज दिया जाएगा तो वो लोग उनसे भी जो लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं वो लोग भी इसको देख पाएँगे। तो मित्रों आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने दिखाई रहा है, क्वेश्चन नंबर 44। आइए इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपके सामने एक दिया हुआ है <clears throat> f x x less than zero, x equal to zero पर वन है, x square greater than zero है। तो आपको बताना है कि एफ एक्स का मान क्या होगा। देखिए आपसे limit x tends to zero पूछा जा रहा है, तो स्पष्ट दिखाई दे रहा है, बोलने की भी जरूरत नहीं, इसका आंसर साफ साफ बिल्कुल क्लियर हो रहा है क्वेश्चन नंबर 44 का। बताइए मित्रों इसका आंसर क्या है। <clears throat> देखिए साफ साफ दिख रहा है, इसमें बाईं सीमा f of zero minus h जो है वो किस पर निकाली जाएगी, एक्स पर निकाली जाएगी, जिसका मान जीरो आ जाएगा। और f of zero plus h जो दाईं सीमा निकाली जाएगी मित्रों वो एक्स स्क्वायर पर निकाली जाएगी, जो कि जीरो प्लस एच का whole square limit h tends to put करने पर जीरो बन जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा जीरो। चलिए बताइए क्लियर है सभी लोगों को ना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यदि कोई दिक्कत हो तो जरूर आप लोग रोक करके बताइएगा। तो क्वेश्चन नंबर 44 भी डन। जी कुछ कह रहे हैं सर, अगर कुछ कहना है तो जरूर कहें। अगला सवाल, <clears throat> अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 45, हालांकि फिजिक्स का क्वेश्चन है फिर भी चलिए स्टार्ट करते हैं, उठाते हैं, अ, क्योंकि ये टीजीटी पीजीटी का बैच है और सभी को पता है कि टीजीटी पीजीटी के सिलेबस में यूपी में जो है फिजिक्स बेहतर आती है, बहुत बेहतर आती है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है। एक रेलगाड़ी 5 मीटर पर सेकंड के वेग से चल रही है तथा एक व्यक्ति रेलगाड़ी की दिशा से 60 कोण बनाते हुए 10 मीटर के वेग से बाहर कूदता है। लीजिए भाई साहब, तो ये रेलगाड़ी का वेग है, रेलगाड़ी का वेग है 5 मीटर पर सेकेंड। ओके, रेलगाड़ी जो है 5 मीटर पर सेकेंड प्रति घंटे, 5 मीटर प्रति सेकेंड के वेग से चल रही है। 5 मीटर पर सेकेंड के वेग से रेलगाड़ी चल रही है। एक व्यक्ति रेलगाड़ी की दिशा से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से कूदता है। लो भाई, 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से रेलगाड़ी से बाहर की ओर कूदता है, मतलब रेलगाड़ी काफ़ी स्लो है। ओके, और इंसान का वेग जो है ज़्यादा है, 60 डिग्री का कोण बनाते हुए कूदता है। आपको बताना है व्यक्ति का ज़मीन के सापेक्ष वेग क्या होगा। जी बहुत बढ़िया, व्यक्ति का <clears throat> ज़मीन के सापेक्ष वेग आपको बताना है कि व्यक्ति का ज़मीन के सापेक्ष वेग क्या होगा। अब एक चीज़ समझिए यहाँ पे कि यहाँ जो है रेलगाड़ी से बाहर कूदता है 10 मीटर प्रति सेकंड से बाहर कूद रहा है, तो ये जो वेग दिया गया है ना, ये आपको जो वेग दिया गया है ये रिले-, ये वेग व्यक्ति का है, और हमारे पास जो रिलेटिव वेलोसिटी आएगी वो अर्थ के रिस्पेक्ट में हमारे पास आएगी। तो माना हमने कि धरातल के सापेक्ष में अब ये जो चल रही है चीज <clears throat> ये जो चल रही है क्या, रेलगाड़ी, तो रेलगाड़ी का वेग किसके सापेक्ष में होगा, ग्राउंड के सापेक्ष में। तो मैं लिखता हूं इसको V A G, V A G, A G कह लो या आर जी कह लो, V R G. R G मतलब velocity of rail with respect to ground, मतलब रेलवे का, रेलगाड़ी का धरातल के सापेक्ष में वेग। और एक रेलगाड़ी तथा एक व्यक्ति रेलगाड़ी की गति की दिशा से 60 डिग्री कोण बनाते हुए 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से रेलगाड़ी से बाहर कूदता है। मतलब मुझे ये लग रहा है कि ये जो वेग है वो व्यक्ति का रेलगाड़ी के रिस्पेक्ट में है। एक जो मुझे ये चीज़ समझ में आ रही है। अब कह रहा है आपसे कि व्यक्ति का जमीन के सापेक्ष वेग क्या होगा। हम्म, व्यक्ति का जमीन के सापेक्ष वेग क्या होगा, व्यक्ति का जमीन के सापेक्ष वेग क्या होगा। चलिए बताइए, कोई मदद कर सकता है इसमें तो मैं चाहूँगा कि कोई अपने इनपुट्स दे, मदद करे। सर नमस्कार।
सर नमस्कार।
सर नमस्कार सर, बढ़िया हूँ सर। ठीक, चलिए सर, ये क्वेश्चन नंबर 45 हमारे सामने चल रहा है। एक रेलगाड़ी पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है तथा एक व्यक्ति रेलगाड़ी की गति की दिशा से 60 डिग्री का कोण बनाते हुए 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से रेलगाड़ी से बाहर की ओर कूदता है। व्यक्ति का जमीन के सापेक्ष वेग क्या होगा, ये बताना है सर। हाँ जी मित्रों, देखिए मैं इसके सोल्यूशन की बात कर लूँ, जो मेरे पास इसका सोल्यूशन उपलब्ध है, तो उस सोल्यूशन पर मैं विश्वास इसलिए नहीं कर सकता हूँ क्योंकि वो सोल्यूशन मुझे लग रहा है कि गलत है। उसमें कंडीशन क्या दी गई है, उसमें फार्मूला लगाया गया है v is equal to under root A square plus B square. तो एक नीचे पाँच का स्क्वायर दिया गया है और दस का स्क्वायर दिया गया है, प्लस टू ए बी मतलब पाँच और दस into cos sixty. Cos sixty का मान कितना होता है, वन बाई टू। ये लिख देता हूँ cos sixty one by two. तो ये कॉस सिक्सटी से ये कैंसिल हो जाएगा तो पाँच बार हो जाएगा क्योंकि वन बाई टू। तो v equal to पाँच का स्क्वायर पच्चीस, दस का स्क्वायर सौ, दो पंचे दस पचास, तो सौ पच्चीस और पचास मतलब कि एक सौ पचहत्तर। तो आंसर इसका आ रहा है एक सौ पचहत्तर का रूट। देखिए पंद्रह के पास दो सौ पच्चीस होता है, तेरह के पास एक सौ उनहत्तर होता है, तो तेरह से थोड़ा सा ज़्यादा, तेरह से थोड़ा सा ज़्यादा, और चौदह का होता है, देखिए तेरह का होता है एक सौ उनहत्तर, एक रूट की ट्रिक होती है, चौदह का होता है कितना, एक सौ छियानवे। तो एक सौ पचहत्तर जो है वह किसके पास में है, एक सौ पचहत्तर जो है एक सौ तेरह के पास में। तो इसका जो आंसर आएगा वो है तेरह पॉइंट दो तीन। बट अब ये गलत क्यों है इस पर हम बात कर लेते हैं। देखिए ये जो फॉर्मूला होता है ना, ये परिणामी वेग के लिए लगता है, और यहाँ पर ऑलरेडी 60 डिग्री पर परिणामी वेग तो दे रखा है, तो I don't know कि इसका आंसर यहाँ से ये कैसे दे रखा है, सोल्यूशन में भी इसका आंसर ये बना रखा है। मतलब ये कंसेप्ट जो लगता है वो परिणामी वेग के लिए लगता है। ऐसा होता कि भाई मतलब ये क्वेश्चन ऐसा होता, मैं आपको समझा देता हूँ तब इसका आंसर ऐसा आता। ये क्वेश्चन एक्चुअली होना कैसा था, ये क्वेश्चन ऐसा होना था कि एक आदमी है वो उस पानी की धार में तैर रहा है और पानी की धार जो है वो 10 मीटर प्रति सेकंड उत्तर की, ईस्ट की तरफ है, पूर्व की तरफ। और जो इंसान तैर रहा है वो सामने की ओर तैर रहा है लंबवत पानी की धार के, और उसका जो वेग है वो पाँच मीटर पर सेकेंड है, है ना। मतलब उसने पानी की धार से, सॉरी साठ डिग्री तो मैं भूल ही गया, वो पानी की धार से सिक्सटी डिग्री कोण बनाते हुए कूदा है और पाँच मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चल रहा है। तो बताइए परिणामी वेग क्या होगा। अगर ये क्वेश्चन होता तो इसका आंसर बिल्कुल सही होता। वो जो फॉर्मूला आपने लगाया था that time आपके पास जो भी आएगा, v परिणामी बराबर हो जाता है वी ए स्क्वायर, v परिणामी का स्क्वायर बराबर V A square plus V B square plus two V A V B cos theta. But इस केस में I don't think so कि ये जो सोल्यूशन दिया है इसका सही होना चाहिए। ओके, तो चलिए इसके सॉल्यूशंस के लिए हम लोग ग्रुप में मशक्क़त करेंगे, तब तक आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन हमारा प्रॉब्लमेटिक है। क्वेश्चन नंबर 46 पे आते हैं मित्रों। क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है, क्रॉप करेंगे क्वेश्चन को, लेके चलेंगे मेन विंडो पे। क्वेश्चन नंबर 46, चलिए ये क्वेश्चन नंबर 46 आ चुका है, कोई जुड़ना चाहता है जोड़ लें उसे हम लोग। चलिए जी, तो क्वेश्चन नंबर 46 हमारे सामने है, किसी त्रिभुज की भुजाएं एबीसी की भुजाएँ 6 सेंटीमीटर, 10 और 14 सेंटीमीटर है, तो उसके अधिक कोणीय त्रिभुज का सबसे अधिक कोण किसके बराबर होगा। भाई साहब यहाँ पे तीन कोण, तीन भुजाएँ आपके सामने दी गई हैं, तो सबसे पहले इस त्रिभुज को बना लेता हूँ जैसा कि बेहतर रहता है। तो ये सबसे लंबी भुजा है, कितने सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर, और इसके सामने का जो कोण होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। ये ए है, ये बी ले लीजिए, ये सी ले लीजिए, तो कोण बी चौदह है। इसके बाद इसके बाद छोटी भुजा दस ले लीजिए और सबसे छोटी भुजा छः ले लीजिए। तो आपको बताना है कि इसका सबसे अधिक कोण कौन सा होगा और वो कितने डिग्री होगा। चलिए, तो कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे बताइए। यहाँ पे हमने यहाँ पे बी माना है, बी के सामने की भुजा है, तो बेहतर रहेगा कि हम यहाँ पे कॉस बी लगाएँ, और कॉस बी इक्वल टू होता है A square plus C square minus B square upon two A C. सबसे बड़ी भुजा के सामने जो रहती है वो सबसे बड़ा कोण आता है, तो इसके सॉल्व करेंगे तो cos B equal to A square, तो ए के सामने की चीज़ ए होती है तो 100 प्लस सी का स्क्वायर यानी 36 और माइनस बी का स्क्वायर यानी कितना हो गया वन नाइन्टी, चौदह का स्क्वायर कितना होता है भाई साहब, वन नाइन्टी सिक्स ही होता है, तब तो ये गड़बड़ हो जाएगी भाई, कुछ गड़बड़ हो रही क्या। A square plus C square दस है छः है, तो दस का स्क्वायर और छः का स्क्वायर, ये तो गड़बड़ ही हो रहा भाई। ए स्क्वायर दस का स्क्वायर, छः का स्क्वायर छत्तीस और माइनस चौदह का स्क्वायर और टू इंटू, कोई बात नहीं। अच्छा कॉस है तो आ तो सकता है निगेटिव का, को दिक्कत। Two into ten into six, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बिल्कुल सही है। तो एक सौ छत्तीस माइनस एक सौ छियानवे और बटे दो छिक्के बारह दस एक सौ बीस हो गया है। कॉस ऑफ बी जिंदाबाद। कॉस बी इक्वल टू एक सौ छत्तीस माइनस एक सौ छियानवे, छः में से छः गए जीरो, नौ में से तीन गए साठ और माइनस का साठ बटे एक सौ बीस। लो जी आंसर आ चुका है कॉस बी इक्वल टू कितना हो चुका है अपने पास माइनस वन अपॉइंट टू, मतलब B equal to one twenty degree, बिल्कुल सही। तो आंसर होगा इसका सी। मित्रों बताइए समझ में आया आप लोग को? बहुत ही सरल सवाल। कोई किसी के पास शॉर्ट ट्रिक हो तो ज़रूर बताइए। हमारी इस क्लास का मोटिव ये है कि हम लोग आपस में मिलजुल करके कोई शॉर्ट ट्रिक वगैरह हो तो उसको ज़रूर डिस्कस करें। जी बताइए मित्रों, कोई समस्या है क्या इस क्वेश्चन में? चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Okay, question number 46 was done. Now moving on with question number 47. So this one is the question number 47. Okay, now so for mod x is less than 1 we have the equation, हमारे पास एक समीकरण दिया गया है y equal to one plus x plus x square plus infinity, मतलब ये GP है और हम लोग जानते हैं y is equals to a upon one minus r, तो 1 अपॉन वन माइनस एक्स, ये हमारे पास समीकरण हो चुका है a upon one minus r. अब d by D x का मान बोल रहा है, चारों ऑप्शन में देखिए y upon में है, मतलब ऐसा लग रहा है हमें कि हमें d x upon d y निकाल के उल्टा कर लेना चाहिए। एक चीज़ ये है, क्योंकि d y by d x निकालता मैं तो अपॉन में वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर आता जो मेरे किसी ऑप्शन पे नहीं है। ओके, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो y minus y x equal to हो गया कितना वन, तो यहाँ से मेरे को x चाहिए है तो कितना हो जाएगा जी y minus one is equals to हो गया कितना मेरे पास y minus y one equal to y x, so y x equal to y minus one. एक मिनट, कुछ गड़बड़ी हुई यहाँ पे तो लिखने में गलत हो गया, y minus y x equals to one था। ओके देखिए y minus y x equals to one, so यहाँ से y minus one is equal to y x, so हमारे पास x equal to y minus one upon y, और you can say x equal to x equal to one minus one upon y. तो d x upon d y कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो और minus minus plus one upon y square. तो यहाँ पे d y by d x is equals to हो जाएगा कितना, आ, उल्टा हो जाएगा ओनली वाई स्क्वायर। कुछ हमें d x by d y यही तो किया है, तो डी बाई डी एक्स की वैल्यू हमारे पास वाई स्क्वायर आ गई है। अब क्या प्रॉब्लम हो रही भाई, क्या गलती हो रही देखिए जरा, सब कुछ तो सही किया ना, y is equal to a upon one minus r बिल्कुल सही है, so y minus y x equals to one, ठीक है, ये भी सही है, A upon one minus R के हिसाब से। Okay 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 okay, x की वैल्यू ठीक है। फिर y minus y x equals to one, तो y minus y x equals to one, तो y minus one equal to plus y x, x equal to y minus one upon y, x equal to y one minus one upon y, d x by d y equal to one upon y square, then d y by d x equal to y square. Okay, तो अब देखते हैं, ओके अब देखिए यहाँ पे वाई स्क्वायर तो आ चुका है, आंसर बट अपन को नहीं दिख रहा है, तो थोड़ी सी यहाँ पे थोड़ा सा I think थोड़ा सा खेल हो रहा है। वाई स्क्वायर को मैं वाई इंटू वाई लिख सकता हूँ, ओके, एंड वाई, और वाई की वैल्यू कितनी है, one upon one minus x है। Okay, so y upon one minus x, अभी भी कुछ नहीं हुआ, अभी भी कुछ नहीं हो रहा है भाई, क्योंकि answer x square plus y की फॉर्म में दे रखा है, मतलब यहाँ से ये आंसर इस तरीके से तो नहीं आ रहा है। Okay, x y square d y by d x हमारे पास ये है, और हमें डिनोमिनेटर गायब करना है पूरे तरीके से, डिनोमिनेटर हमें पूरे तरीके से गायब करना है। एक आंसर हमारे पास है जो एक्स और वाई दोनों की फॉर्म में है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से आंसर तो नहीं आ रहा है। चलिए तो फिर कुछ दूसरे तरीके से आंसर के बारे में सोचते हैं, क्या हो सकता है। सोचिए, दो मिनट का टाइम है आप सभी के पास में। देखिए मित्रों, इसको कैसे करते हैं, सेकंड मेथड जो इसका है, इसको करने का तरीका क्या है, हमने y की value one plus x plus x square up to up to up to infinity है, जिसको हमने लिख लिया फॉर्मूले से one upon one minus x that is equal to one minus x की whole power minus one. Okay, and उसके बाद में जो है d y by d x equal to हमारे पास है कितना, d y by d x equal to है minus one upon one minus x का whole square into minus one आएगा, एक्स क्योंकि निगेटिव है, तो ये बन जाएगा one upon one minus x square, d by d x equal to one upon one minus x square हो गया। अब हमने y माइनस किया दोनों तरफ, क्योंकि हमको यहाँ पे y बनाना है, तो हमने यहाँ पे y माइनस किया, d y by d x minus y okay equals to कितना है one upon one minus x square, और y की वैल्यू कितनी है माइनस वन बाई एक्स, तो d by d x minus y is equal to LCM ले लिया तो वन माइनस एक्स का स्क्वायर और one minus, one minus one minus x upon one minus x का स्क्वायर, ये हो गई बात। <clears throat> ओके, तो अब इसके बाद में ये क्या हो जाएगा, d by d x minus y equal to one, x से एक्स कैंसिल हो जाएगा और वन से वन कैंसिल हो जाएगा, sorry, and x upon one minus x square, जिसको एक्स को बाहर लिख के लिख सकता हूँ मैं one upon one minus x square, ये बन जाएगा y square d y by d x minus y equal to x y square और d y d x equal to x y square plus y. तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा। हमारे साथ जो जुड़े हुए दूसरे टीचर्स हैं, हम प्लीज़ पूछना चाहेंगे क्या आपके पास इससे कोई छोटा मेथड है इस क्वेश्चन को कर पाने का? बड़ी खुशी होगी मुझे यदि आप बताएंगे इसको कर पाने का कोई छोटा मेथड।
सर आप लोग को मेरी आवाज़ आ रही प्रॉपर कि नहीं आ रही, पहले तो ये बताइए। <clears throat> हेलो जी सर, हाँ तो सर आपके पास क्या कोई मेथड है?
रही है सर आ रही है। नहीं सर।
ओके चलिए कोई बात नहीं सर, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यस, तो ये हो गया है क्वेश्चन 47 हो चुका है, थोड़ा सा डिफिकल्ट था, X Y square plus Y. Okay question number 48 उठा रहे हैं अपन अब। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है। Hello hello yes, question number 48 हमारे पास कह रहा है कि अंकों एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ से बनने वाली तीन अंकों की सम संख्याओं की संख्या कितनी होगी जब तक कि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। ओके तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि तीन अंकों की संख्या बनानी है और साथ ही साथ अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। तो ये ले लीजिए तीन अंक के तीन स्लॉट ले लीजिए, एक दो तीन, और टोटल संख्या अपने पास कितनी है, नौ है, एक से लेकर के नौ है। अब तीन अंकों वाली विभिन्न सम संख्या है, तो सम संख्या यहाँ पर बना सकते हैं, क्या दो आ सकता है, चार आ सकता है, छः आ सकता है और कितना आता आठ आ सकता है। ओके तो सम संख्या में दो आ सकता है, चार आ सकता है, छः आ सकता है और आठ आ सकता है। मतलब इस प्लेस के लिए टोटल कितने दावेदार हैं, चार दावेदार हैं। ओके इस प्लेस के लिए चार दावेदार हैं। अब चार में से एक तो भरेगा और टोटल नौ अंक हैं, तो यहाँ पे कितने दावेदार होंगे, आठ, और यहाँ पे कितने होंगे, सात। तो आंसर सात गुणे आठ गुणे नौ। ओके तो आंसर कितना हो जाएगा, सात गुणे आठ गुणे नौ, तो छप्पन गुणे नौ। ओके तो नौ गुणे छः चौवन की चार, कैरी आ गई पाँच, नौ अपना पैंतालीस। ओके भाई क्या हो रहा है, <clears throat> कुछ गड़बड़ हो रही क्या, एट यहाँ पे सात आठ छप्पन और ओहो चार का मल्टीप्लाई करना था जी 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 जी। यहाँ पर टोटल कितने हैं, फोर दावेदार हैं और यहाँ पर हम आठ में से दो अंकों का सिलेक्शन ले सकते हैं, तो fifty six multiply by four, और नीचे तो कोई खुल गया ही नहीं, क्या कर रहा था मैं भाई, मुझे खुद ही नहीं पता मैं क्या कर बैठा। ओके तो सेवन इंटू एट छप्पन और गुणे कितना, चार, जी हाँ, तो चार छः चौबीस की चार और चार पंचे बीस दो बाईस। और अभी भी कुछ गड़बड़ है क्या, दो सौ चौबीस आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही। Okay correct answer is two twenty four, yes ठीक है मैडम, एनी प्रॉब्लम? चलिए ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हम्म, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है तो डन हो गया, टू ट्वेंटी फोर आ चुका है इसका। अ, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए समुच्चय का क्वेश्चन है भाई, प्रॉब्लम करता ही है समुच्चय।
ये लीजिए जी, क्वेश्चन आपके सामने है जनाब, क्वेश्चन बनाइए। क्वेश्चन नंबर 49 क्या कह रहा है, माना आर से आर में सभी फलन एफ की सदिश समष्टि वी है, मतलब ये वेक्टर अलजेब्रा का क्वेश्चन है भाई, सदिश समष्टि वी है, वेक्टर स्पेस वी है। निम्न, निम्न समुच्चयों में से वी की उपसमष्टि नहीं है, निम्न समुच्चयों में से वी की उपसमष्टि नहीं है। ओके बताइए जी, ये तो मुझे पता नहीं है क्योंकि वेक्टर स्पेस में मेरे को कुछ ज़्यादा खास आइडिया नहीं है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग अभी यहाँ पर छोड़ते हैं। ओके एंड आगे बढ़ेंगे। इस क्वेश्चन को मैं ग्रुप में डाल देता हूँ जिससे कि लोग वो कर करके देंगे हम लोग को, तो पता चल जाएगा इसका आंसर क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी फ़िलहाल। क्वेश्चन नंबर 50 देखिए क्वेश्चन नंबर 50 है कि रेखा y x square plus y square equal to four, मैं सॉरी वृत्त है x square plus y square equal to four मतलब कि टू का स्क्वायर, और रेखा x equal to y root three, तो मैं आपसे कहूँगा इसको y equal to one by root three x के बारे में बदल लें। अब आपसे कह रहा है इनके बीच में एक्स सिक्स से घिरे एरिया बताना है आपको, तो आपको एक ट्रिक शायद I think होनी चाहिए, इसकी ट्रिक होती है कि अगर आपके पास कोई वृत्त का समीकरण x square plus y square equal to a square है और एक रेखा है y equal to m x, okay, तो इसका जो क्षेत्रफल होता है वो होता है sixteen eight a square upon three m cube. ये ट्रिक है इसकी। जो क्षेत्रफल होता है common area, okay, eight a square upon three m cube ये होता है, एम क्यूब होता है सॉरी नीचे। तो उस ट्रिक से निकालने का प्रयास करता हूँ मैं, ट्रिक लगाएँगे अपन एट ए स्क्वायर, तो देखिए एट है और ए स्क्वायर कितना है, ए स्क्वायर है दो का स्क्वायर यानी चार अपॉन थ्री एम का क्यूब, एम मतलब वन अपॉन रूट थ्री का होल क्यूब, तो एट इंटू फोर बत्तीस, ऊपर देखिए कितना आ जाएगा, ओहो आंसर पाई की फॉर्म में है, ये कुछ मैं गलत बता गया, ये मैं शॉर्ट ट्रिक बता गया पैराबोला की, सॉरी माफ़ कीजिएगा बच्चों, ये पैराबोला की शॉर्ट ट्रिक होती है, कंफ्यूजन हो गया मुझे, मैंने पैराबोला की शॉर्ट ट्रिक बता दी है। चलिए कोई बात नहीं, कोई तो शॉर्ट ट्रिक पता चली गई आपको, तो ये शॉर्ट ट्रिक लिख लीजिए, ये पैराबोला की है, और आप लोग को मैं बता देता हूँ कैसे बनती है वो शॉर्ट ट्रिक पैराबोला की, थोड़ा वो भी काम में आएगी कहीं ना कहीं। अगर आपके पास कोई परवलय है y square equal to four a x, और अगर उसको कोई सरल रेखा काट करके जा रही है, तो ये जो एरिया बनता है ना क्षेत्रफल, तो इसका क्षेत्रफल होता है कितना, इसका क्षेत्रफल होता है eight a square upon three m cube, ये होती है।
हम्म इसकी जो ट्रिक होती है eight A square upon three M cube. चलिए बाकी दूसरी वाली ट्रिक देखने के लिए मेरे को एक मिनट का वक्त दीजिए। चलिए देखिए मित्रों, तो ये तो सेक्टर बन रहा है, जैसा कि अभी हमारे मैम ने बताया इसमें कि ये सेक्टर बन रहा है क्योंकि X square plus Y square equal to A square, ये अपने पास सर्कल है और जो रेखा जा रही है वो y equal to M X की फॉर्म की है। So x equal to y root three, so y is equal to x upon root three. You can write it one by root three into x, और वन बाई रूट थ्री में आपको टेन थर्टी के दर्शन हो रहे हैं, टेन थर्टी इंटू एक्स, मतलब यहाँ जो लाइन जा रही है वो थर्टी डिग्री एंगल बना रही है। तो आपको थर्टी डिग्री के सेक्टर का एरिया चाहिए, तो सेक्टर का एरिया होता है pi R square into theta by three sixty, तो थर्टी अपॉन थ्री सिक्सटी कितना हो गया जी भाई साहब, जीरो से जीरो कैंसिल, बारह, मतलब पाई बाई ट्वेल्व तो हो गया। अब आर का स्क्वायर, रेडियस कितनी है चार, तो चार का दो का स्क्वायर चार ही हो गया, तो आंसर होगा जी इसका pi by three square unit. बिल्कुल सही है जी, pi by three square unit. देख रहे हैं आप लोग कहाँ कहाँ तलाशते रहे और आंसर अपना सामने बैठा हुआ है जी। तो इसको आंसर इसका pi by three square unit आ जाएगा, ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए जी जनाब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या है अगला क्वेश्चन देखें तो ज़रा। क्वेश्चन नंबर पचासवां हो चुका है, क्वेश्चन नंबर इक्यावनवां। ओके, और भाई फिफ्टी वन में देखते हैं क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। ई देख करके एक्सपोनेंशियल ध्यान में आ चुका है। ओके जी, one plus one upon factorial one plus one upon factorial three plus one upon factorial four और ले करके अनंत तक ये चला जा रहा है। तो पता लगाना है कि इसके इन्फिनाइट टर्म्स क्या हैं। इन्फिनाइट टर्म्स देखिए कोई भी ऑप्शन एन की फॉर्म में तो है नहीं कि हम लोग इसको एन की फॉर्म में कर लें, तो एक ही तरीका है, हम इसका एनवा पद निकालें और एनवें पद के बाद इसको हम इन्फिनाइट तक एक्सटेंड कर देंगे। तो इसका एनवा पद क्या होगा, one plus two plus three plus four plus dot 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 N. Okay, और इसके एनवें पद में पहले पद में वन फैक्टोरियल आता है, दूसरे में तीन आता है, तीसरे में चार आता है, मतलब एक ज़्यादा आता है। So you can write N plus one factorial. लो जी, तो एनवा पद कितना हो जाएगा, एन समेसन एन यानी N into N plus one by two, और नीचे है एन प्लस वन फैक्टोरियल, तो इसको यदि मैं ब्रेक कर लेता हूँ तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा एन प्लस वन, फिर एन फैक्टोरियल बनेगा तो उसको भी ब्रेक कर लो तो एन, और फिर फाइनली आएगा एन माइनस वन। लो जी, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, और T N equals to one by two N factorial N minus one ये आ चुका है। अब अपन को क्या निकालना है, अब अपन को निकालना है एस एन। तो S N equal to summation of T N होता है, और यहाँ पे एन टेंस टू इन्फिनिटी जाना है, मतलब अपन को लिमिट लगेगी एन टेंस टू इन्फिनिटी की। ओके, तो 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 पहले तो कोशिश ये करो कि इससे कुछ अपन को बनने की कोशिश मिल रही कि नहीं मिल रही है, पहले तो ये देख लो। ओके, तो S N equal to one upon two, और यहाँ पे Limit n tends to infinity okay T n limit n tends to infinity one upon factorial n minus one okay अब देखिए जी one upon factorial n minus one जो होता है, वो क्या होता है जी? ये तो ई होता है। तो आंसर आ गया e by two because one upon factorial n minus one n से वन से शुरुआत करेंगे तो पहला बन जाएगा ज़ीरो फिर उसके बाद वन हो जाएगा तो ये ई हो जाएगा। तो आंसर आ चुका है हमारे पास में इतना। चलिए so done answer is half of e चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। ओके अब अगले क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। ये 51 क्वेश्चन डन हो चुका है। अब 52 क्वेश्चन देखते हैं। 52 क्वेश्चन क्या कह रहा है मित्रों? 52 क्वेश्चन को पहले क्रॉप कर लेते हैं, फिर आइए देखते हैं 52 क्वेश्चन क्या कह रहा है। ओके 52 क्वेश्चन, बिंदु P जो इस प्रकार गमन करता है कि 2p equal to three P B जहाँ A का मान ज़ीरो ज़ीरो है, B इतना है तो B का बिंदु पथ बताना है। कंडीशन दी गई है two P equal to three P B. देखिए जी, क्लास टेंथ का क्वेश्चन ऐसा हुआ करता था, तो यहाँ पे two P equal to three P B. तो पहले इस क्वेश्चन को करने के पहले ये सोचिए कि शॉर्ट ट्रिक क्या हो सकती है। इस प्रकार गमन करता है कि बिंदु पी ए से दूरी का दो गुना पी बी से दूरी का तीन गुना है और ए और बी दिए हुए हैं, हम्म, तो उसका बिंदु पथ क्या होगा। चलिए जी, कुछ कर नहीं सकते इसमें शॉर्ट ट्रिक के नाम पे शायद तक अपन लोग। P A P B, P A P B, बिंदु पी ए का पी बी का पी बी के साथ जो है फोर कॉमा माइनस थ्री है। चलिए देखिए, मैं कोशिश कर रहा था कि इसकी शॉर्ट ट्रिक कोई लग जाए, बट अभी यहाँ पे मेरे को शॉर्ट ट्रिक इसकी कोई नहीं बन रही है। तो मैं इसको कैसे सॉल्व करूँगा, वही तरीका है अपने पास में, two P A equal to three P B, तो स्क्वायर कर दीजिए, तो फोर पी ए का स्क्वायर इक्वल टू थ्री का स्क्वायर नाइन पी बी का स्क्वायर। अब फोर इंटू पी ए का स्क्वायर, तो पी को अपन क्या पॉइंट मानते हैं, एक्स कॉमा वाई, और एक्स कॉमा वाई से लेकर के ए आपके पास जो पॉइंट दिया क्या है, जीरो कॉमा जीरो, तो वहाँ तक की दूरी लगाएँगे। कोई जोड़ना चाह रहा है जोड़ लें एक सेकेंड, ओके। तो यदि वहाँ तक की दूरी लगाते हैं तो कितना हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा अपने पास में x square plus y square, because point zero comma zero है। और दूसरा वाला जो बंदा है वो क्या है भाई, फोर कॉमा माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा इक्वल टू नाइन, और ये हो जाएगा एक्स माइनस फोर का square plus y plus three का स्क्वायर। I hope answer यहाँ से दिखने लगेगा भाई, नौ सोलह नौ एक सौ चौवालीस अभी भी नहीं दिख रहा है। चलो four x square plus four y square equal to nine, bracket में x square minus eight x plus sixteen plus y square plus six y plus nine, ये हो गया जी।
तो ये कितना हो जाएगा? नाइन एक्स स्क्वायर और nine y square. Nine x square में से नाइन वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा अपने पास जी? फोर, नौ एक्स स्क्वायर में से चार एक्स स्क्वायर, पाँच एक्स स्क्वायर और नाइन वाई स्क्वायर में से आए तो पाँच वाई स्क्वायर, दोनों ही प्लस के। मतलब आंसर या तो ये वाला है, या तो ये वाला है, या तो ये वाला है। अब देखिए नौ का मल्टीप्लाई माइनस एट के साथ तो माइनस बहत्तर, मतलब ये आंसर कैंसिल हो गया, एक ये बचा, एक ये बचा, और नौ छः चौवन, प्लस का चौवन, तो माइनस का बहत्तर और प्लस का चौवन, मतलब option number A is the correct answer. चलिए चेक कर लूँ मैं, ऑप्शन नंबर ए सही है कि गलत है। ओके, तो इसका आंसर है five x square plus five y square minus seventy two x plus fifty four y, बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका ए है। यस मैडम, कोई ट्रिक है आपके पास क्या इसको करने की?
No sir.
चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। तो किसी के पास कोई ट्रिक हो, इस क्लास का उद्देश्य यही है कि हम लोग आपस में बैठ करके डिस्कस कर सकें। चलिए जी, अगला क्वेश्चन टू प्लस है तो एक्स माइनस टू पे टूट जाएगा, इसका आंसर साफ दिख रहा है जी वन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिफ्टी थ्री का वन आ जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन फिफ्टी फोर डिस्कस करते हैं मित्रों। फिफ्टी फोर, यदि एक त्रिभुज की भुजाएँ two comma root six one के अनुपात में है तो इस त्रिभुज की लघुत्तम कोण क्या है? लघुत्तम कोण मतलब कि सबसे छोटा कोण क्या है? ओके, देखिए सबसे छोटी भुजा दो है और इसके बाद जो है रूट सिक्स है और फिर वन प्लस रूट थ्री है, तो इसमें लघुत्तम कोण क्या होगा? <clears throat> इसमें सबसे छोटा कोण आपको बताना है कि क्या होगा, सबसे छोटा कोण क्या होगा। तो तीन भुजाएँ आपको दी गई हैं और तीन भुजाओं के अनुपात आपके सामने दिए गए हैं, तीन भुजाओं के अनुपात आपके सामने दिए गए हैं। मतलब ये कह लीजिए कि ए अनुपात ए बी अनुपात ए सी इक्वल टू टू अनुपात ए रूट सिक्स अनुपात ए वन प्लस रूट थ्री, ये दिया गया है। ओके, मेरा मन कर रहा है कि मैं इन सब में टू का डिवाइड कर दूं, तो टू अपॉन टू यदि मैं आ, किसका डिवाइड कर दूं, <clears throat> टू वन पॉइंट टू, ठीक, टू का डिवाइड करने से बेहतर है मैं इसमें रूट टू का डिवाइड करूं तो क्या रहेगा, रूट टू का डिवाइड करने से root three by one, root two का डिवाइड करने से कुछ फ़ायदा है क्या? हम्म, चलिए इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? सबसे बड़ा नंबर इसमें one plus root three, root six लग रहा है मेरे को सबसे बड़ा नंबर, तो मैं रूट सिक्स का डिवाइड करता हूँ। तो यदि मैं रूट सिक्स का डिवाइड करूँ इसमें तो मेरे पास टू अपॉन रूट सिक्स, चलिए जी अनुपाते root six upon root six और अनुपाते one plus root three by root of six. तो इससे मुझे क्या फाइनली फार्मूला मिल जाएगा? हम्म, तो ये मेरे पास बन जाएगा टू बाई रूट सिक्स को यदि मैं लिखूँगा तो <clears throat> ये मेरे पास आ जाएगा under root two by three raise to one और ये हो जाएगा one plus root three upon root six. एक चीज़ तो ये आ गई हमारे पास में। अब यदि मैं ऊपर इसमें रूट थ्री का पूरे में मल्टीप्लाई कर दूँ, यदि मैं रूट थ्री का पूरे में मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या होगा? रूट थ्री का मल्टीप्लाई करने से मेरे पास ये हो जाएगा रूट टू, ये हो जाएगा रूट थ्री और ये हो जाएगा root three plus three upon root six. चलिए ये हो जाएगा। इसको ज़्यादा अच्छा मैं कॉमन लेके लिख सकता हूँ, root two is to root three, और यदि मैं रूट थ्री यहाँ से कॉमन ले लूँ तो one plus root three upon कितना, root three into root two. चलिए ये चीज़ आ गई है। अब मैं यदि मैं पूरे में टू का डिवाइड कर दूँ, देखिए मैं आंसर ला रहा हूँ, अपना आंसर मैं बना रहा हूँ, तो यदि मैं पूरे में टू का डिवाइड कर दूँ तो root three root three upon two और one plus root three by two root two, ये आपने देखा होगा। तो ये जो होता है ये मेरे पास कितना होता है, ये मेरे पास जो ऑप्शन में बनता है ये मेरे पास बनेगा one by root T root two, बहुत बढ़िया। और ये मेरे पास बन गया कितना, रूट थ्री अपॉन टू, और ये मेरे पास बन गया कितना, root three plus one by two root two. आप ध्यान से देखिए ये क्या है, ये है साइन फोर्टी फाइव, ये है साइन ऑफ सिक्सटी डिग्री और ये है साइन ऑफ सेवेंटी फाइव डिग्री। तो जो एंगल का रेशियो आ रहा है, सबसे छोटा एंगल आ रहा है वो कितने डिग्री है, फोर्टी फाइव डिग्री है। ओके, लोएस्ट एंगल। बोलिए मित्रों, ये कंसेप्ट आपको समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
हाँ, तो जो सबसे छोटा एंगल हमारे पास आ रहा है वो 45 डिग्री यहाँ से आ रहा है। और कोई छोटी मेथड यदि आप लोग को लग रही तो प्लीज़ बताइए, इसको हम कैसे कर सकते हैं छोटे मेथड में। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, एक्स्ट्रा ऐड करूँगा कि आप लोग जानते हैं कि साइन ए अपॉन ए और you can say A upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine C. इसका उल्टा भी होता है और इसमें एक फिक्स रेशियो होता है K. So A is equal to K sine A, B is equal to K sine B and C equal to K sine C. ये रूल हुआ करता है। सॉरी, यहाँ पे स्मॉल भी है। तो एक चीज़ K sine A, K sine B, K sine C, तो यहाँ से याद रखिएगा कि A raise to B raise to C equal to K sine A Raise to K sine B raise to K sine C. और के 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 आप कैंसिल कर सकते हैं अनुपात में, मतलब इनका जो अनुपात होता है वो समान होता है, चाहे आप इसमें आप चाहे इनकी भुजाओं का अनुपात ले लें या आप इनके कोणों का अनुपात ले लें, ये बिल्कुल बराबर हुआ करता है। और एक चीज़ और बता दूँ कि अगर भुजाएँ इनकी समांतर श्रेणी में होती हैं तो इनके कोण भी जो होते हैं वो समांतर श्रेणी में हुआ करते हैं। तो यहाँ पर आंसर हमारा कितना आ चुका था, पैंतालीस, तीस और साठ। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है, ये हो चुका है जी 54 का वन नंबर सवाल हो चुका है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन और हर बार एग्जाम में आता है। ये मैथ्स का कम है, फिजिक्स का ज़्यादा क्वेश्चन है और इसमें बहुत ज़्यादा बच्चे गलती करते हैं इसमें। इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। आइए देखते हैं क्या कह रहा है सवाल। कह रहा है एक बल जिसकी स्थिति इतनी है और आर पर लगाया जाता है, मूल बिंदु के सापेक्ष बल के आघूर्ण का परिमाण क्या है। देखो जी, ये देखिए सबसे पहले मूल बिंदु ये है, यहाँ है मूल बिंदु, ओके। और ये जो है जिस बिंदु पर आप बल लगा रहे हो, ये लगा रहे हैं, तो जिस बिंदु पर आप बल लगा रहे हैं वो ये है two I cap two minus two J cap minus three, मतलब इस पॉइंट के पोजीशन वेक्टर कितने हैं, two comma minus two comma minus three. ये इस पॉइंट के पोजीशन वेक्टर है जिस पे आप बल लगा रहे हैं, ओके। और इस पर बल लगा रहे हैं, कौन सा बल लगा रहे हैं, ये लगा करके आप इसको घुमा रहे हैं। बल का सदिश क्या है, बल का सदिश है three I cap, three I cap plus four J cap minus three K cap. तो सबसे पहले मैं ज़्यादा बताऊँ इसका फार्मूला क्या होता है। इसका फार्मूला था आर क्रॉस एफ। तो आर आपके पास क्या है, ये एक पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा जीरो, ओके। तो सबसे पहले आप ये सदिश बनाइए, ये सदिश बनाइए, कौन सा सदिश, ओ पी सदिश। तो इसको मैं आपको रूल बता दूँ, आर इक्वल टू होता है एट माइनस अबाउट। बहुत काम की चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, एट माइनस अबाउट मतलब जिस पर लगा रहे हो और जिसके परितः लगा रहे हो, तो यहाँ पे इसका सदिश बनेगा, एट माइनस अबाउट का वेक्टर बनेगा। तो आर वेक्टर क्या बनेगा, यहाँ तो बहुत सिंपल है, फिलहाल पॉइंट ये जीरो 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 है, तो टू माइनस जीरो मतलब टू आई कैप और माइनस टू जे कैप और माइनस थ्री के कैप, ये बन गया। बट अलग कोई पॉइंट होता तो आपको सोचना पड़ता, बट याद रखना एट माइनस अबाउट मतलब जिस पर बल लगा रहे हो वो आगे रहेगा, जिसके परता बल लगा रहे हो वो पीछे रहेगा। और एफ तो आपका दिया ही हुआ है जिंदाबाद। तो जो टॉर्क होता है याद रखना हमेशा जी, टॉर्क होता है आर क्रॉस एफ, ना एफ क्रॉस आर ना कुछ, सीधे आर क्रॉस एफ, कभी भूलना मत। सदिश रूप में जो टॉर्क होता है वो आर क्रॉस एफ, क्योंकि आप आर को एफ की दिशा में घुमाते हो ना कि एफ को आर की दिशा में घुमाते हो। तो I cap J cap K cap, R के कोने कौन है दो माइनस दो माइनस तीन, और एफ के कोने कौन है तीन है चार है और माइनस तीन है। बड़े आराम से करना, नहीं गलती हो जाएगी। तो torque vector equal to I cap, देखो जी दो माइनस तीन प्लस का छः और प्लस का कितना हो जाएगा? चार गुणे तीन बारह, अठारह आई कैप। ओ हो परिमाण निकालने को बोल दिया, मार डाला, तो सॉल्व करना पड़ेगा। माइनस का जे कैप दो गुणे तो माइनस का छः और माइनस तीन प्लस का नौ हो जाएगा, तीन तिया नौ, और प्लस का के कैप हो जाएगा तो दो चौके आठ और प्लस तीन नौ ने छः। चलो जी, तो इसको हल कर लो, कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा अपने पास टॉर्क बराबर हो जाएगा, torque vector is equal to बारह छः अठारह आई कैप, छः में से नौ गए प्लस तीन जे कैप, ओके, और प्लस आठ और छः चौदह के कैप। चलिए, तो इसका परिमाण निकालने को बोला गया, तो mod torque equal to under root अठारह का स्क्वायर बोले तो तीन सौ चौबीस प्लस तीन का स्क्वायर नौ और एक सौ छियानवे, जोड़ दो भाई साहब, तीन सौ चौबीस नौ और एक सौ छियानवे हो जाएगा कितना, नौ चार तेरह छः उन्नीस, पाँच सौ उनतीस, और पाँच सौ उनतीस का तो कितना होता है तेईस, तो आंसर इसका कितना होगा तेईस इकाई। चलो जी, आ गया जी समझ में, चैप्टर अगला मूव करूँ फिर स्लाइड, समझ में आ गया क्लियर एकदम?
Yes sir.
जी वेरी गुड। चलिए जी जनाब, अगले सवाल पे चलते हैं। क्या कह रहा है, पचपन नंबर तो हो चुका है, अब चलते हैं छप्पन नंबर पे। लो भाई साहब, F x equal to x minus one x minus two. भैया किस पर, देखो भैया दो बिंदु यहाँ पर खतरनाक दिखाई दे रहे हैं, कोने वाले बिंदु, जिस बिंदु पर फलन शून्य होता है, एक एक्स इक्वल टू वन और एक एक्स इक्वल टू टू, इन पर अवकलनीय नहीं होगा, बाकी हर जगह ये सर्वत्र अवकलनीय होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन चलते हैं। फिफ्टी सेवन कुछ क्वेश्चन फिजिक्स से ही रिलेटेड है, इसको हल करेंगे। ओके, तीन उनतालीस दशमलव दो मीटर पर सेकेंड के वेग से प्रक्षेपित गेंद लियो भाई, तो u बराबर कितना है उनतालीस दशमलव दो, चालीस दे देते बाबू। प्रक्षेपित की गई किसी गेंद की अधिकतम क्षैतिज परास है, लो अधिकतम तो r बराबर होता है कितना, u square sine two theta upon g, ये होता है। तो अधिकतम क्षैतिज परास कितनी होती है यू स्क्वायर अपॉन जी, तो थर्टी नाइन पॉइंट टू का होल स्क्वायर और अपॉन जी कितना होता है नाइन पॉइंट एट, पहले ही बोल रखा है लो, तो थर्टी नाइन पॉइंट टू एक बार और थर्टी नाइन पॉइंट टू दो बार, अपॉन कितना है नाइन पॉइंट एट। अब देखिए जी, इसको सोचेंगे आप कैसे फाइंड करें, तो मेरा विचार है कि एक बार आप इसको चालीस चालीस लेकर के देख लीजिए, मगर आंसर बहुत ज़्यादा डिफरेंस है थोड़ा सा, तो मेरे ख्याल से आंसर आ जाना चाहिए। अब नहीं तो थर्टी नाइन पॉइंट टू में कौन पॉइंट को झेलता रहे, तेरह तिया उनतालीस वैसे भी होता है, हम्म, तो थोड़ी सी मुश्किल आते हैं। चलिए इसको चालीस लेके कर लेते हैं। थर्टी नाइन पॉइंट टू के यदि मैं चालीस गुणे चालीस और नीचे दस ले लेता हूँ, तो दस से जीरो कैंसिल, तो आंसर कितना आ गया एक सौ साठ, और एक सौ साठ के सबसे करीबी है एक सौ सत्तावन। जी हाँ, तो करेक्ट आंसर यही है एक सौ सत्तावन मीटर। देखिए चालीस लेकर के यहाँ पर करने में कोई मतलब नहीं था, और बाकी कैलकुलेटर हो तो आप करके सकते हो, बट मेरा विचार है कि आप ऐसे कर लें तो ज़्यादा बेहतर है।
चलिए 58 नंबर सवाल की ओर चला जाए। 58 सवाल क्या कह रहे हैं? लो भाई, ए बी सी दोनों पर लंब है। दसवीं क्लास का क्वेश्चन है, सीधे सीधे क्या कर दो भाई साहब, इसको वर्ग करके वर्ग कर दो तो आंसर आ जाएगा। A plus B, B plus C, नहीं नहीं थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है। ए बी सी इनके परिमाण है, A B C, B plus C, C plus A और ए प्लस बी पर लंब है। हाँ हाँ हाँ, तो वही हो जाएगा, अल्टीमेटली कहानी वही बन गई। मतलब चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ इस क्वेश्चन को। है वही बारहवीं क्लास वाला क्वेश्चन एनसीईआरटी का लगभग लगभग। आइए जी, क्या कह रहा है, कह रहा है ए बी सी के परिणाम सदिश, परिमाण सदिश हैं। लो भाई साहब, तो हमने ए बी सी का सदिश बना दिया। एक मिनट इंतजार करें, सेव हो रही फाइल मत करो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जी, देखिए क्या कह रहा है, सदिश ए का परिमाण जो है भैया किसके बराबर है, तीन के बराबर, बी का परिमाण चार के बराबर है, सी का परिमाण पाँच के बराबर है। अब कह रहा है ए जो है बी प्लस सी पर लंब है, मतलब A dot B plus C लंब है भैया, तो लंबवत सदिश का डॉट प्रोडक्ट कितना होता है, जीरो, मतलब ए डॉट बी और ए डॉट सी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चलो अच्छी बात है। अब A plus B plus C का परिमाण निकालना है, मतलब A plus B plus C का परिमाण। आप जानते हैं किसी सदिश के परिमाण का वर्ग जो होता है उस सदिश के वर्ग के इक्वल होता है। जी हाँ, क्योंकि सदिश का वर्ग जो होता है सदिश के परिमाण के वर्ग के बराबर होता है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा mod A square plus mod B square plus mod C square plus two A B plus two B C plus two C, जो जो कि जीरो हो जाएगा क्योंकि ए डॉट बी सब के सब जीरो हैं। तो ये कितना हो जाएगा भाई साहब, अपने पास देखिए, अपने पास है तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह और पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस कितने हो गए पचास। तो mod of A plus B कितना हो जाएगा, पचास को हम लिख सकते हैं कितना, पच्चीस गुणे दो, और लग जाएगा यहाँ पर अंडर रूट, तो आंसर आएगा फाइव रूट टू। चलिए जी, तो करेक्ट आंसर क्या है इसका, five root two, five root two A option. ठीक है विद्यार्थियों, सबको समझ में आ रहा है? एक बार यस बोल दो भाई साहब।
ठीक है सर।
ओके जी, चलिए अगला सवाल की तरफ चलते हैं। निम्न बारंबारता मध्यन की बंटन की माध्यिका क्या है? लो भाई साहब, माध्यिका के लिए ऐसे बंटन के माध्यिका के लिए क्या किया करो, क्वेश्चन में ही कुछ करे बिना सीधे जोड़ लो। दो और चार छः चार दस सात, दो चार छः चार दस सात सत्रह, सत्रह और पाँच सत्रह पाँच बाईस, बाईस चार छब्बीस, और छब्बीस और पाँच कितना हो गया इकतीस, छः पाँच ग्यारह इकतीस। तो इकतीस इकतीस मतलब क्या है? ऑड है। ओके, इकतीस मतलब ऑड है। तो ऑड नंबर में अपने पास इसकी अब अपन को बारंबारता संचयी आवृत्ति बनानी पड़ेगी। ओके, तो इसका जो डेटा आएगा, इकतीसवें का डेटा आएगा, वो कितना आएगा अपने पास में? इकतीसवें का डेटा आएगा मतलब टोटल संख्या इकतीस आ चुकी है, तो ऑड नंबर ऑफ डेटा आया है, तो इसका इकतीस प्लस वन बाई टू, इकतीस प्लस वन बाई टू, बत्तीस बटे दो, यानी कि सोलहवां डेटा इसका जो आएगा वो इसकी माध्यम माध्यिका होगी। अब ये देख लो कि सोलहवां डेटा कहाँ पर आ रहा है, तो दूसरे डेटा तक दूसरे नंबर का रोल नंबर यहाँ दो चार छः, छः चार दस, दस सात सत्रह, हाँ ये आ गया। सोलहवां डेटा क्या होगा? अट्ठाईस होगा। तो इसकी माध्यिका कितनी होनी चाहिए जी? इसकी माध्यिका होनी चाहिए अट्ठाईस, बिल्कुल सही। समझ में आया सभी को? समझ में आया?
Yes sir.
Okay, question number साठवां, क्वेश्चन नंबर साठवां, दो पासों को निष्पक्ष जोड़ी को एक बार फेंका जाता है तो दोनों पासों पर अंकों के योग पाँच होने की प्रायिकता। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन लग रहा भाई। पाँच मतलब चार एक एक चार तीन दो दो तीन, और कौन है भाई? एक के साथ आ गया, दो के साथ आ गया, तीन के साथ आ गया, चार के साथ आ गया, पाँच के साथ तो आ नहीं सकता है, मतलब चार बटे छत्तीस, प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई? एक बटे नौ। घटिया क्वेश्चन। चलिए अगला सवाल देखते हैं, साठ नंबर पे आ चुके हैं। अगला सवाल देखेंगे साठ के बाद इकसठ, साठवां भी हो चुका है, पूरे मार्क्स लूट लिए। क्वेश्चन नंबर निम्न में से कौन सी संख्या परिमेय है? आइए जी, परिमेय है मतलब थोड़ी सी जुगाड़ लगानी पड़ेगी अपन को। तो परिमेय के लिए मेरा निशाना तो सबसे पहले भाई साहब मेरा मन में लड्डू फूट रहा है सी को देख करके, क्योंकि मेरे को ऐसा लग रहा है कि अगर मैं टू का डिवाइड और टू का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये वन अपॉन टू और ऊपर आ जाएगा टू साइन पंद्रह कॉस पंद्रह, और साइन पंद्रह कॉस पंद्रह कितना हो जाएगा? साइन थर्टी अपॉन टू, यानी वन अपॉन फोर हो जाएगा जी ये। तो करेक्ट आंसर इसका सी है, एक हो गया आंसर, तो इसका आंसर आ चुका है सी। बाकी में दौड़ने की ज़रूरत ही नहीं है जब एक आंसर आ चुका है। ओके, हम्म, तो परिमेय इसका सी ऑप्शन है। अगला सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू। ओके, यदि नत समतल फिसलने में लगा समय इसकी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई में लगे समय का दो गुना है तो बताइए क्या होगा। ओहो, फिजिक्स की पराकाष्ठा यूज हो रही है इस क्वेश्चन में। आइए फिर भी करने का प्रयास करते हैं। यदि चिकने लत समतल से फिसलने में लगा हुआ समय, आ जाओ भाई एक नत समतल बना लो। नत समतल इंग्लिश में बोलते हैं इंक्लाइंड प्लेन, ये लीजिए जी इंक्लाइंड प्लेन आ गया। कह रहा है यदि चिकने नत समतल से फिसलने में लगा समय, किसको कुछ रखा होगा उसको चिकने नत समतल से फिसलने में लगा हुआ समय। ओके, लगा हुआ समय इस तल की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई से, मान लेता हूँ इस ऊंचाई को एस मान लेता हूँ और इसको मैं एस मान लेता हूँ। चलिए जी, हम्म, कुछ गड़बड़ी हो रही है। इस रास्ते को मैं एस मान लेता हूँ। ओके, यहाँ से मैं इसको कितना मान लेता हूँ, एस मान लेता हूँ। कह रहा है कि यदि चिकने नत समतल में फिसलने में लगा समय, यदि यहाँ से फिसलने में लगा समय जो है वो दोगुना है। ओके, यहाँ से फिसलने में लगा समय दोगुना है तो कल तल का झुकाव, मतलब भाई साहब तल का झुकाव अपन को ज्ञात करना है। ठीक है भाई साहब, ज्ञात कर लेंगे तल का झुकाव। तो ये अपने पास थीटा है, ये एच है, एस है, तो एक रिलेशनशिप ऐसे ही बना लेता हूँ मैं। Sine theta is equal to H upon S, so H equal to हो गया S sine theta, S into sine theta. ये एच की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास एस साइन थीटा। ओके, अब नाउ अब देखिए आपके पास जो फार्मूला होता है यहाँ से लेकर के यहाँ तक में जाने में लगा हुआ समय, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाने में लगा हुआ समय, तो अपने पास फार्मूला होता है एच इक्वल टू, देखो जी फार्मूला होता है S equal to U T plus half A T square. But ध्यान रखना, अब देखिए एस आपका डाउनवर्ड है ना, तो हाइट ले लो, एस कितनी है क्योंकि हाइट है, जो एस है ये नीचे के लिए, यहाँ से एक अलग बात शुरू हो गई, ये ऊपर वाले मिला मत देना आप लोग, ये नई चीज़ है। तो एस इक्वल टू हाइट है और ऊपर से गिरा रहे हो तो प्रारंभिक वेग कितना है, zero into T plus one upon two, नीचे की तरफ क्या लगेगी, ग्रेविटी लगेगी ना, तो नीचे की तरफ ग्रेविटी और टी का स्क्वायर, तो एच इक्वल टू कितना हो गया, हाफ जी टी स्क्वायर। बहुत बढ़िया, ये हो गया H equal to half G T square. यहाँ से हमारे पास H equal to half G T square आ चुका है, ठीक है। और एच की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं एच की जगह मैं लिख सकता हूँ मैं S sine theta, S into sine theta is equal to one upon two G T square. S sine theta is equal to one upon two G T square, ये हो गया। Okay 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 okay, ये आ चुका है S sine theta equal to one upon two G T square. चलिए, तो S sine theta is equal to कितना आ गया, one upon two G T square. ये कहाँ, तो S equal to S sine theta is equal to one upon two G T square, H की वैल्यू है एस साइन थीटा, ठीक।
इसको तो देखिए हम ये मान करके चल रहे हैं कि पहले वाले सिचुएशन में जो है यहाँ से नीचे आने में फर्स्ट सीन में इसे टी टाइम लगा हुआ है। ओके, टी टाइम लगा हुआ है, तो ये एक रिलेशनशिप मेरे पास किसके लिए डेवलप हो गई है, टी टाइम के लिए। अब मेरे को यहाँ तक का एक टाइम निकालना है कि यहाँ तक के लिए रिलेशनशिप क्या डेवलप होगी, इधर से इधर तक आने के लिए मेरे पास रिलेशनशिप क्या डेवलप होगी। तो इधर के लिए मैं रिलेशनशिप निकालता हूँ। कैसे देख लीजिए रिलेशनशिप, देखिए जब ये चीज़ यहाँ से यहाँ गिरती है तो इसको डबल टाइम लगता है, इसको कितना लगता है, डबल टाइम लगता है, इस टाइम का डबल टाइम लगता है। तो सबसे पहले मैं ये देखता हूँ कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक गिरने में इसको कितना ट्रेवल करना पड़ेगा, S equal to U T. तो देखिए यहाँ से ड्रॉप कर रहा हूँ मैं, तो इसके अलोंग यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो इंटू यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना लगा है, टू टी प्लस हाफ, और नीचे आने के ड्यूरिंग जो एक्सेलरेशन बनता है मित्रों वो होता है g sine theta into two T का स्क्वायर। क्यों टू टी क्यों ले लिया मैंने, टू टी मैंने इसलिए लिए ले लिया है क्योंकि मुझे यहाँ पर समय जो है दोगुना लग रहा है पुराने केसेस का। पुराने केस में अब देखिए यहाँ से जो पुराना टी है, मुझे यहाँ से क्या मेरे, मेरे को पूरी इक्वेशन टी में एक्चुअली लेके आनी है, सॉरी टी को मेरे को एलिमिनेट करना है क्योंकि मुझे थीटा चाहिए है। ओके, मेरे को यहाँ पे थीटा चाहिए है, तो मैं यहाँ से टी को पूरे तरीके से एलिमिनेट करना चाहता हूँ, तब मुझे यहाँ पे थीटा मेरे को मिल जाएगा। तो आपके पास क्या बन गया, एस इक्वल टू आपके पास बन चुका है, हाफ से दो कैंसिल हो जाएगा तो जी टू से टू कैंसिल हो गया, तो two g sine theta into T का स्क्वायर, ये आ चुका है two g sine theta into T का स्क्वायर, ठीक है ना। अब ये देखिए इसको आप रिलेशन नंबर टू मान लीजिए। अब यदि आप जो है, यदि आप यहाँ पे एस की वैल्यू हमें कहाँ तक लाना है, थीटा लेकर के आना है, कुल मिलाकर के हमें हमें यहाँ पर थीटा लेकर के आना है। ओके, तो एच इक्वल टू यहाँ से हमारे पास जो है S, S equal to displacement हमने जो निकाला है वो एस इक्वल टू कितना आ गया, S equal to half g sine theta into two T का स्क्वायर, जिसको कैंसिल करने के बाद हमारे पास कितना बच चुका है, two g sine theta into T का स्क्वायर। अब केवल एक चीज़ पे अप्रोच रखिए कि आपको यहाँ से थीटा लेकर के आना है। तो चलिए करते हैं, क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे जी टी स्क्वायर है ना, ओके जी टी स्क्वायर है, तो ऊपर वाले फॉर्मूले से जी टी स्क्वायर को गायब कर दीजिए, तो ऊपर वाले फॉर्मूले से जी टी स्क्वायर हो जाएगा टू एस साइन थीटा, तो S equal to two into S sine theta multiply by sine theta, okay ये हो गया और जी टी स्क्वायर गायब कर दिया। तो जी टी स्क्वायर की जगह कितना हो गया? टू एस साइन थीटा। तो यहाँ पे टू भी रख दिया मैंने और एक टू मेरे ख्याल से एक और आएगा यहाँ पे। हम्म एग्जैक्टली एक टू यहाँ पे मेरे पास और आएगा because to ये पहले वाला था और यहाँ पे जी टी स्क्वायर की जगह मेरे पास टू एस साइन थीटा आएगा, तो एस भी आ गया और ये भी आ गया मेरे पास, ठीक है। तो एस से एस क्या हो गया? कैंसिल हमारे पास sine square theta is equal to हो जाएगा वन बाई फोर। सो मैं लिख सकता हूँ sine square theta is equal to one by four, तो sine theta is equal to one by two means theta is equal to कितनी degree? Thirty degree. Okay okay.
Yes sir.
तो यहाँ पे सीखने वाली बात केवल ये है कि अगर कोई बॉडी किसी नत समतल से गिरती है तो उसके ऊपर जो त्वरण काम करता है वो कितना होता है? जी साइन Theta.
Ji.
अगर आपको ये याद रहेगा तो आप ये सवाल कर ले जाएँगे, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। यस, ये हो गया। अगला सवाल, दीर्घवृत्त nine x square four x square plus nine y square equal to thirty six के नाभिलंब की लंबाई क्या होगी? Two b square upon a होती है, बट ध्यान से देख लीजिएगा दीर्घवृत्त जा कहाँ रहा है तब पता चलेगा। Two b square upon a या टू स्क्वायर अपॉन बी। तो four x square plus nine y square equal to thirty six, तो एक्स स्क्वायर अपॉन नौ चौके छत्तीस, नौ प्लस वाई स्क्वायर अपॉन चार इक्वल टू कितना? छत्तीस, मतलब two b square by a. तो टू इंटू बी का स्क्वायर चार बटे नौ, आंसर आठ बटे नाभिलंब की लंबाई upon a, okay b square upon a, ये तीन हो जाएगा भाई साहब। सो आंसर है eight by three, correct answer इसका। हाँ, बी आंसर सिक्सटी थ्री का B, let me check and it is correct, right answer. Okay जी, ए के यदि ए क्रॉस बी, ओ भाई अगला क्या सवाल कह रहा है, यदि ए और बी, यदि ए तथा बी एक समांतर चतुर्भुज की आसन्न भुजाएँ हैं तो एक आवश्यक प्रतिबंध ए प्लस बी का mod equal to A minus B का मॉड। देखिए जी भाई, ए प्लस बी का मॉड और ए माइनस बी का मॉड कब होता है? जब ए और बी के बीच का कोण जो होता है 90 डिग्री होता है। तो ए और बी के बीच का कोण जो होता है 90 डिग्री इसमें होता नहीं है, वर्ग में भी होता है, सम चतुर्भुज में होता नहीं है, और आयत में। देखिए अब प्रॉब्लम यह है कि वर्ग में सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, तो मेरे ख्याल से इसका आंसर आयत होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं, तो इसका आंसर है आयत, बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर इसका आयत। और भाई दो भुजाएँ अलग-अलग भी होनी चाहिए ना, और वैसे समझना है तो आप समझ लो। लो भाई, ये है सदिश ए और ये है सदिश बी, तो ऊपर की तरफ जो बनता है ये बनता है A plus B, okay, A plus B, तो सम समानांतर चतुर्भुज बनता है और इसका परिमाण बनता है ए प्लस बी। और जो ए माइनस बी जाता है वो क्या होता है, बी को नीचे की तरफ करने पर माइनस बी बनता है। ये देखिए माइनस बी हो गया, तो इसका जो परिमाण जाता है वो कितना होता है, वो होता है ए माइनस बी। तो इन दोनों के बीच का जो कोण कितना हुआ करता है, इन दोनों के बीच का कोण 90 डिग्री होता है। ओके, अब कह रहा है कि इन दोनों के बीच का कोण 90 डिग्री होगा और a plus B का परिमाण a minus B के परिमाण के लिए चतुर्भुज होगा। A plus B का परिमाण a minus B के परिमाण के बराबर हो। तो इसमें ये देख लिया अपन ने कि भाई दोनों के बीच का कोण 90 डिग्री होना चाहिए, a और b के बीच का कोण 90 डिग्री होना चाहिए, मतलब ए और बी। देखिए एक दो चीज़ें हैं यहाँ पे, दो चीज़ों में कंफ्यूज हो गए होंगे आप। पहली चीज़, हर हालत में a minus B A plus B के लंबवत होगा। पहली चीज़ तो ये नोट कर लो कि a plus B हर हालत में a minus B के लंबवत होगा, ये तो होगा ही। और दूसरी बात, a plus B equal to A minus B करोगे तो a dot B equal to zero आएगा। करके देख लो कैसे आएगा, लो अगला करके देख लो इसको। ओके, इसको अपन जो है इसको करके देख लेते हैं। क्या बोला गया आपसे कि a minus B का परिमाण equal to A plus B का परिमाण। चलो वर्ग कर लो भाई साहब, इसका सबको पता है कि किसी सदिश के परिमाण का वर्ग सदिश के वर्ग के बराबर होता है, तो वर्ग करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, a minus B का square equal to A plus B का स्क्वायर, ये वर्ग कर दिया तो A square plus B square minus two A सदिश डॉट बी सदिश बराबर A square plus B square plus two A सदिश डॉट बी सदिश। ये ये दोनों कैंसिल हो गए हैं तो फोर ए सदिश डॉट बी सदिश इक्वल टू जीरो, मतलब ए सदिश डॉट बी सदिश इक्वल टू जीरो, मतलब ए सदिश बी सदिश के परपेंडिकुलर होगा। और ये किसमें होता है भाई साहब, ये होता है आयत में, क्योंकि आयत की दो भुजाएँ बराबर भी नहीं होती, उनके बीच का कोण 90 डिग्री होता है। अगर यदि यहाँ पे दोनों भुजाएँ बराबर हो जाती ए डॉट बी तो वो वर्ग बन जाता, बट बराबर नहीं है ए और बी तो आयत बनेगा ये। ठीक है, समझ में आ गया। हम्म। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक अति परवलय जो कि इतने से हो करके जाता है, इसकी उत्केंद्रता क्या होगी। देखिए अति परवलय बिंदु दिए हुए हैं अति परवलय के, अति परवलय जो है इन बिंदुओं से होकर के जा रहा है, तो उसकी उत्केंद्रता क्या होगी। तो सबसे पहली चीज़ तो हमें यहाँ पर अति परवलय का समीकरण बना लेना चाहिए कि जो इन बिंदुओं से होकर के जा रहा है उस अति परवलय का समीकरण कितना निकलेगा। ओके, और ये और उसके बाद जो है ये हल हो जाएगा। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं, देखिए three comma zero and three root two comma two. तो भाई अति परवलय का हम कोई समीकरण मान लेते हैं। माना अति परवलय का समीकरण है x square upon a square minus y square upon b square equal to one. X square upon a square minus y square upon b square equal to one, ये अति परवलय का हमारे पास समीकरण है। तो पहला समीकरण बिंदु तीन कॉमा जीरो से होके जा रहा है, तो तीन कॉमा जीरो इसको संतुष्ट कराएंगे तो nine upon a square minus zero upon b square equal to one, मतलब a square equal to nine. वाह भाई, दूसरा बिंदु आ गया, चलिए रख दीजिए इसमें, क्योंकि यही अति परवलय थ्री कॉमा रूट टू से होके जा रहा है, तो एक्स थ्री रूट टू, तीन गुणे नौ का स्क्वायर नौ, दो अठारह, तो अठारह बटे a square minus y square upon कितना बी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा वन। ओके, तो वाई की जगह तो दो है ना, तो दो भाई चार हो गया, दो का स्क्वायर कितना हो गया चार, अठारह एक स्क्वायर की जगह रखेंगे नौ, तो अठारह बटे नौ यानी दो माइनस चार upon b square equal to one, तो बी स्क्वायर चार दो माइनस एक यानी एक बराबर चार बटे बी स्क्वायर। ओके, तो बी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया फोर, ये लीजिए जी। तो ए स्क्वायर आ गया नाइन और बी स्क्वायर आ गया फोर, मतलब ए स्क्वायर बड़ा है और बी स्क्वायर छोटा है, तो उत्केंद्रता बनानी है हमको। तो हम जानते हैं बी स्क्वायर इक्वल टू होता है ए स्क्वायर और उत्केंद्रता ई स्क्वायर माइनस वन, ये लगता है फंडा। ओके, तो बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है चार है, ए स्क्वायर अपॉन में चला जाएगा नौ बराबर ई स्क्वायर माइनस वन, तो नौ और चार तेरह बटे नौ बराबर कितना हो गया ई स्क्वायर, तो ई बराबर हो गया अंडर रूट तेरह बटे नौ का रूट हो गया तीन, अंडर रूट तेरह बटे तीन। चलिए, तो ये हमारा आंसर आ चुका है इसका। देखिए जरा अभी भी कितने लोग जुड़े। चलिए अगला सवाल देखिए, कह रहा आर्टिकल के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं यदि स्वरों को विषम स्थान पर रखा जाए तो। कह रहा है कि आर्टिकल से कितने अक्षर बनाए जा सकते हैं, तो पहले टोटल स्थान देख लीजिए और टोटल शब्द देख लीजिए कितने स्वर हैं, A R T I C L E. तो देखिए यहाँ पे ये एक स्वर है, ये एक स्वर है, ये एक स्वर है, टोटल आपके पास तीन स्वर हैं और आपके पास स्थान कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात डिब्बे बना लीजिए आपके पास में टोटल एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात डिब्बे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डिब्बे में आपके पास जो है, कह रहा है यदि स्वरों को विषम स्थान पर रखा जाए तो विषम स्थान ये है, ये है, ये है और ये है, तो चार में से आपको स्वरों को तीन विषम स्थान पे आपके पास टोटल चार स्थान हैं और चार में आपको तीन स्वरों को घुमाना है तो फोर पी थ्री तीन स्थानों पर तो आपके तीन स्वर, चार स्थानों में से तीन स्थानों पर घूम जाएँगे। अब आपके पास कितने शब्द बन गए? एक बज गया, दो बज गया, तीन बज गया, चार बज गया। आपके पास चार शब्द और बच गए तो फोर पी फोर यानी कि फैक्टोरियल फोर तरीके से ये होंगे। तो फोर पी थ्री मतलब कितना हो जाएगा? Factorial four upon four minus three यानी वन और फोर पी फोर यानी फैक्टोरियल फोर। तो चौबीस और गुणे चौबीस, ठीक है, आंसर कितना होगा? पाँच सौ छिहत्तर, करेक्ट आंसर बी। तो पाँच सौ छिहत्तर तरीके से आप जो है इन शब्दों को घुमा सकते हैं। चलिए छाछठ के बाद क्वेश्चन नंबर सड़सठ की तरफ चलते हैं। हम्म बिंदु दो कॉमा फाइव से इस परवलय y square equal to eight x पर खींची गई स्पर्श स्पर्शी जीवा की लंबाई। ओके भाई साहब, ये तो बड़ा ही विचित्र क्वेश्चन समझ में आ रहा है। ओके, आपको बताना है कि स्पर्शी जीवा की लंबाई क्या होगी। अंडर रूट एस वन एक समीकरण उसमें होता था, वृत्त के समय में बड़ा सरल था ये सवाल। डायरेक्टली अंडर रूट करके एस वन कर दो तो आंसर आ जाता था स्पर्श जीवा की लंबाई। बिंदु दो कॉमा पाँच से परवलय y square to x square पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई। ठीक है, चलिए तो देखिए सबसे पहले तो ये है कि हम स्पर्श रेखा का समीकरण तो बना ही सकते हैं। तो आपके पास स्पर्श रेखा का समीकरण वाई स्क्वायर बराबर एट एक्स पर क्या हो जाएगा, वाई की जगह आ जाता है वाई वन और एट और एक्स की जगह आ जाता है x plus x one upon two आ जाता है, ये आ जाता है ना। हम्म, तो भाई साहब ये आ जाता है x plus x one upon two. तो अपने पास में y की जगह कितना फाइव है, तो ये हो जाएगा कितना five y equal to eight x plus x one upon two, मतलब x प्लस एट कितना, x की जगह टू अपॉन फाइव, ठीक है ना, सॉरी टू है यहाँ पे, तो दो से कितने बार गया, चार बार, तो five y equal to four x plus eight, ये इक्वेशन आ गया। ये हमारे पास आ गया स्पर्श रेखा का समीकरण, ठीक है ना। बिंदु ये जो है हमारे पास में स्पर्श रेखा है और ये स्पर्श रेखा y square equal to four x plus eight पर है। अब कह रहा है इसका जो है हमें जीवा की लंबाई चाहिए, जीवा की लंबाई चाहिए, तो पहले हमें इसके स्पर्श बिंदु निकालने पड़ेंगे और स्पर्श बिंदु से हम फिर उसकी दूरी निकाल पाएँगे। कोई शॉर्टकट यदि मेथड हो तो बड़ा अच्छा रहेगा, परंतु अभी राइट now available नहीं है। इसको स्पर्श बिंदु निकालने पड़ेंगे तो बहुत मेहनत लग जाएगी। Y square equal to eight x parabola है। अब स्पर्श बिंदु निकालिए तो कैसे निकालते हैं, चलिए निकाल देता हूँ। वाई की वैल्यू रखनी पड़ेगी यहाँ पे, तो y square equal to eight x है, तो y की वैल्यू यदि रखूँगा तो four x plus eight upon five, four x plus eight upon five का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा एट एक्स। तो यहाँ से चार कॉमन ले लूँ मैं तो अंदर कितना बचेगा x plus two upon five का होल स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह equal to eight x upon कितना हो जाएगा सिक्सटीन, दो कैंसिल हो गए दो बार। तो इसको वैल्यू सॉल्व करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बाद हमें मिल जाएँगे वैल्यू किसकी, एक्स और वाई की, और उससे हम निकाल लेंगे दूरी दो कॉमा पाँच की। बट यहाँ पर वक्त ये है कि हम इसको सोचें कि ये कैसे हो जाएगा। हम्म, एक एक आइडिया लगाता हूँ। एक्चुअली वृत्त के केस में क्या होता है, स्पर्शी जीवा की लंबाई होती है अंडर रूट एस वन। अब यहाँ पे यदि मैं देखूँ तो वाई स्क्वायर जो परवलय है वो y square minus eight x equal to zero, मतलब अपने पास जो परवलय काम करेगा वो y square minus eight x होगा। तो यदि यहाँ से मैं अंडर रूट एस वन का कंसेप्ट लगाऊँ तो अंडर रूट एस वन मतलब वाई स्क्वायर, तो पॉइंट अपने पास क्या है टू कॉमा फाइव, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और माइनस आठ गुणे टू, टू कॉमा फाइव है ना, हम्म तो टू कॉमा फाइव, ओके नहीं हो रहा है, ऑप्शन ही मैच नहीं हो रहा है। मतलब ये कंसेप्ट जो है, जो सर्कल में अपन लगा रहे थे, इसको सोचा हमने कि इसको हम इसमें भी लगा लेंगे, उस कंसेप्ट को यहाँ पे हम लगा नहीं सकते हैं। तो सोचने की गलती भी ना करें, इस कॉन्सेप्ट को नहीं लगाएँ, मतलब इसको पूरे तरीके से हमको बड़े तरीके से करना पड़ेगा। चलिए, तो किसी के पास कोई इसका शॉर्ट मेथड है क्या, प्लीज़ बताइए। मैडम कोई शॉर्ट मेथड है क्या इसके आपके पास?
No sir.
चलिए, तो इसको इसी तरीके से फिर फ़िलहाल करिए, आगे की क्लासेस में मैं आपको इसकी शॉर्ट मेथड बताऊंगा। मतलब फ़िलहाल के लिए क्या करना है, फ़िलहाल के लिए आपको इसको वही जो प्रोसेस मैंने सिखाई आपको कि हल करना पड़ेगा आपको, x का मान यहाँ पे निकालना पड़ेगा जो कि बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा।
Yes.
हम्म तो यदि यहाँ से देखा जाए तो ये कितना हो जाएगा, ये बन जाएगा x square plus four x plus four equal to upon five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा कितना पच्चीस एक्स और यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो two x square plus eight x plus eight equal to twenty five x, तो टू एक्स स्क्वायर आठ माइनस पच्चीस मतलब माइनस का पच्चीस में आठ गया तो सत्रह एक्स और प्लस आठ बराबर जीरो। तो ऐसे दो नंबर मल्टीप्लाई करने पर सोलह और सत्रह, तो I think सत्रह और एक सोलह मल्टीप्लाई करने पर सोलह एक सत्रह, तो वही होगा माइनस सोलह माइनस एक, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस का सोलह एक्स और माइनस का x plus eight equal to zero, तो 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 टू एक्स कॉमन ले लिया, एक्स माइनस एट और minus one common, x minus eight equal to zero, तो भैया x equal to one by two और x equal to eight. तो x equal to one by two पर वैल्यू निकाल लो भाई साहब। तो x equal to one by two पर वैल्यू आएगी कितनी? X equal to one by two पर y की वैल्यू पुट करिए, आ रही है टू। X की वैल्यू वन बाई टू डाल दीजिए यहाँ से, देखिए तो दो आठ और दो दस हो जाएगा, दस बटे पाँच यानी कि दो। तो y की वैल्यू टू और x equal to eight डालने पर चार आठ बत्तीस, बत्तीस और आठ चालीस और eight comma eight, y equal to eight, बिल्कुल सही है। तो पॉइंट क्या आ रहे हैं? One by two comma two and eight comma eight, one by two comma two and eight comma eight, जो पॉइंट आ रहे हैं one by two comma two and eight comma eight, ये पॉइंट आ रहे हैं। और अपना जो पॉइंट है वो क्या है अपने पास, जिससे दूरी फाइंड करनी है अपन को, जिससे दूरी फाइंड करनी है वो है टू कॉमा फाइव। तो आइए टू कॉमा फाइव से अपन दूरी फाइंड करें, ये टू कॉमा फाइव है, इससे दूरी इसकी फाइंड कर लेते हैं। तो दो डिस्टेंस है बट ऑप्शन में तो एक ही है, तो मैं पहले ये फाइंड कर रहा हूँ। आठ में से दो गए चार, छः, छः का स्क्वायर छत्तीस और आठ में से पाँच गए तीन, तीन का स्क्वायर नौ, नौ छः पंद्रह, अंडर रूट पैंतालीस दूरी आ रही है। चलिए देखते हैं रूट में ऑप्शन है क्या, अंडर रूट पैंतालीस नहीं है, मतलब ये वाली दूरी काम करेगी। चलिए कैसे करते हैं देखिए भाई साहब, ये वाली दूरी निकालने के लिए तो two minus one upon two, two minus one upon two मतलब थ्री बाई टू का square plus five by five minus two यानी थ्री का स्क्वायर नाइन, तो नौ बटे चार प्लस नौ, तो नौ चौके छत्तीस, छत्तीस और नौ इकतालीस बटे चार, मतलब under root forty one upon two. ओ भाई root forty one upon two, correct answer is A. Let's see whether our answer is correct. Forty one by two, three root two forty one. एक मिनट जी, थ्री रूट टू क्यों आ रहा है जी? नौ नौ चार छत्तीस, छत्तीस और नौ, नौ छः पंद्रह, पैंतालीस होता है ना। छत्तीस और नौ, नौ छः पंद्रह, पैंतालीस, और पैंतालीस मतलब कि कितना, पाँच नौ पैंतालीस, three root five by two, three root पैंतालीस, कहीं पे मिस्टेक हो गई थोड़ी सी। आंसर इसका आ रहा है कितना, इसका आंसर आ रहा है three by two under root forty one, तो कहीं पे छोटी सी माइनर मिस्टेक हो रही है। Three by two under root forty one, इधर का तो आ चुका है three by two under root forty one. चलिए ठीक है, अब कल कल इस क्वेश्चन को एक बार फिर से करेंगे, इसको हम अपन इसको छोड़ देते हैं, एक बार कल से इस क्वेश्चन को फिर से करेंगे तो समझ में आएगा। आज काफ़ी रात हो चुकी है मित्रों, तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।